नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज है 27 दिसंबर और CTET का जो फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम है वो हो चुका है, जिसमें जो बच्चों द्वारा बताए गए प्रश्न हैं वो टोटल अड़तीस है, जिसमें बाल विकास, पर्यावरण, गणित, हिंदी और संस्कृत के आपको यहाँ पर प्रश्न बताए जाएंगे कि आज की जो एग्ज़ाम हुई है 27 दिसंबर में फर्स्ट शिफ्ट की, उसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, किस किस टॉपिक से पूछे गए हैं। यह प्रश्न जो बच्चों द्वारा बताए गए हैं वही प्रश्न आपको बताए जाएंगे। बहुत सारे कमेंट से आते हैं, सर यह प्रश्न नहीं पूछे गए थे। देखिए, हमारे द्वारा एक भी प्रश्न यहाँ पर ऐड नहीं किया होता है। जो बच्चों द्वारा बताए गए प्रश्न होते हैं उन्हीं प्रश्नों को हम बताते हैं। वो बच्चों पर डिपेंड करता है कि वो सही बता रहे हैं या फिर गलत, लेकिन जो बच्चे बता रहे हैं प्रश्न उन्हीं को यहाँ पर लिखा जाता है। हमारे द्वारा किसी भी प्रकार के प्रश्न को ऐड नहीं किया जाता है। तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। आज का जो साथ में आज के पेपर की बात करें तो आज का जो पेपर है वो ज़्यादा कठिन नहीं था, सरल ही पेपर था। जो बच्चे पढ़ाई नहीं करते उनको तो हमेशा कठिन ही लगता है, लेकिन जो बच्चे पढ़ाई करके गए हैं उनको आज के पेपर कठिन नहीं लगा हुआ। कुछ ही प्रश्न पर्यावरण अध्ययन के थे जो कि सोल्व आपसे नहीं हो पा रहे होंगे, लेकिन जो बाकी के प्रश्न थे वो आसानी से आप हल कर पा रहे होंगे यदि आपने अच्छे से तैयारी करी होगी तो। ज़्यादा टफ नहीं था पेपर। तो आज का जो हम प्रश्न पत्र लेंगे उसमें अड़तीस प्रश्न रहेंगे। किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे वो आज के जो वीडियो है उसमें आपको बताए जाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न, कर्क रेखा कितने राज्यों से गुजरती है? आज प्रश्न पूछा गया था कर्क रेखा कितने राज्यों से गुजरती है, तो ये आठ राज्यों से गुजरती है। कौन कौन से आठ राज्य? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ये आठ राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा। किस विटामिन की कमी से दिखाई नहीं देता है? तो वो है विटामिन ए। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो वो रतौंधी रोग होता है। इसमें जो व्यक्ति होता है उसे कम दिखाई देता है। तो यहाँ पर कौन से विटामिन की कमी से दिखाई नहीं देता है, इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया था, तो वो वो विटामिन ए है। केरल में बच्चे स्कूल कैसे जाते हैं? देखिए प्रश्न ये बड़ा हो सकता है, लेकिन जो उसका अर्थ निकलता है उसी प्रकार का प्रश्न था कि केरल में बच्चे स्कूल कैसे जाते हैं, तो ये बल्लभ नाव द्वारा केरल में बच्चे स्कूल जाते हैं। 2020 से लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं, चाहे वो फर्स्ट शिफ्ट हो या फिर सेकंड शिफ्ट हो। इससे रिलेटेड एक वीडियो हमने बनाया है, यदि आपने वो नहीं देखा है तो उसको देख लीजिएगा, सारे डाउट आपको क्लियर हो जाएंगे। 2020 नीति शिक्षा का उद्देश्य यहाँ पर पूछा गया था। साथ में सीडीपी में आपसे पूछा गया था कि एक शिक्षिका एक कक्षा में पढ़ा रही है, उसमें एक बच्चे को पढ़ने में कठिनाई हो रही है, वहाँ किससे ग्रसित है, इस प्रकार का प्रश्न भी पूछा गया था। कह सकते हैं कि डिसलेक्सिया से संबंधित प्रश्न भी आज एग्जाम में पूछा गया था। कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं, यहाँ पर देखिए चार विकल्प हमें नहीं मिले हैं, लेकिन प्रश्न इतना ही मिला था कि कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। चार विकल्प मेरे आ, मैंने अपने मन से रखे हैं, तो इनमें से आप देख सकते हैं कि कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है, carbon dioxide, methane, nitrous oxide या फिर नाइट्रोजन। तो यहाँ पर जो नाइट्रोजन गैस है ये ग्रीन हाउस गैस के अंतर्गत नहीं आती है। Ozone, methane, nitrous oxide, chlorofluorocarbon, carbon dioxide और जलवाष्प, ये सभी जो गैसें हैं ये ग्रीन हाउस गैसें हैं। तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस के अंतर्गत आती है।
मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? यहाँ पर देखिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से भी एक प्रश्न पूछा गया था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो ये ओजोन परत के क्षय को रोकने से संबंधित है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। आज पूछा गया था कि आपसे कि इनमें से कौन सा पौधा कीट भक्षी नहीं है। यहाँ पर देखिए चार विकल्प होते तो ही यहाँ पर आंसर दे पाते, क्योंकि प्रश्न में नेगेटिव प्रश्न पूछा गया था कि इनमें से कौन सा पौधा ऐसा है जो कि कीट भक्षी नहीं है। भारत में हिंदी कैसी भाषा है? तो आप सभी को पता है कि ये राजभाषा है, इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया था। इंग्लिश में भारत में अंग्रेजी कैसी भाषा है, इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया था। हिंदी में पूछा गया था भारत में हिंदी कैसी भाषा है, और इंग्लिश में पूछा गया था कि भारत में अंग्रेजी कैसी भाषा है। हिंदी में आज दुर्व्यवहार सॉरी दुर्व्यवहार का संधि विच्छेद पूछा गया था कि दुर्व्यवहार का संधि विच्छेद क्या है, तो इसका संधि विच्छेद होता है दु प्लस व्यवहार, और जहाँ पर विसर्ग लगा होता है वहाँ पर कौन सी संधि होती है, हमेशा विसर्ग संधि होती है। तो दुर्व्यवहार का संधि विच्छेद पूछा गया था, तो दु प्लस व्यवहार इसका संधि विच्छेद होगा। लोकसभा में कौन सा समास है? लोक लोकसभा में समास भी आज पूछा गया था। लोकसभा में समास होता है तत्पुरुष समास, और इसका समास विग्रह होता है लोक की सभा। लोक की सभा ये समास विग्रह होता है और इसमें तत्पुरुष समास होता है। संतानवे में इकाई अंक, यहाँ पर देखिए गणित में प्रश्न पूछा गया था कि संतानवे में इकाई का अंक क्या है, तो आपको सभी को पता है इकाई का अंक क्या है, सात है। इकाई का अंक सात है और दहाई का अंक पूछते तो आपका राइट आंसर क्या होता, नौ होता, लेकिन इकाई का अंक पूछा है तो आपका राइट आंसर क्या होगा, सात होगा। चार अंकों की सबसे छोटी संख्या और दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या में अंतर पूछा गया था, अंतर क्या है, तो चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होती है, एक हज़ार होती है, और दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या पूछी गई थी, सबसे बड़ी संख्या कितनी होती है, निन्यानवे होती है। अंतर पूछा गया था, यानी माइनस आपको करना था, आंसर आपका क्या होता, नौ सौ एक। एक हज़ार में से निन्यानवे आप घटाएंगे तो कितना आएगा, नौ सौ एक आएगा, और यही आपका आंसर होगा। चलिए अगला मैथ्स में आज मैथ्स में आज प्रश्न पूछा गया था कि 120 का तीन बटे चार क्या होगा। यहाँ पर 120 का तीन बटे चार पूछा गया था, तो आप चार को चार से 120 को काटेंगे तो आपका कितना आएगा, 30 आएगा, और 30 इंटू तीस करेंगे तो आपका कितना आएगा, नब्बे आएगा, यानी नब्बे होता है 120 का तीन बटे चार, तो नब्बे यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा यदि इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया हो तो। यदि संख्या भी यहाँ पर चेंज हुई होगी, लेकिन प्रश्न इसी प्रकार का पूछा गया था। यदि 120 का तीन बटे चार पूछा गया होगा तो आपका नब्बे आंसर होगा। संस्कृत में देखिए तीन विभक्ति आज पूछी गई थी, साथ में एक प्रत्यय भी पूछा गया था। यहाँ पर संस्कृत की बात हो रही है, साथ में एक संधि भी पूछी गई थी। अब कौन सी विभक्ति पूछी गई, कौन सा प्रत्यय पूछा गया, कौन सी संधि पूछी गई, इसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है। साथ में आज एक नए टॉपिक से प्रश्न देखने को मिला, लाभ हानि से आपको प्रश्न देखने को मिला, बट्टा से संबंधित एक प्रश्न आया था, नंबर सिस्टम से तो डेली प्रश्न आ रहा है, तो इनसे भी संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो आपको जो CTET के जो सिलेबस के अकॉर्डिंग जो विषय सॉरी टॉपिक दिए गए हैं उन सभी को आपको कवर कर लेना है आने वाले एग्जाम के लिए। तो डायरेक्शन से संबंधित भी आज प्रश्न पूछा गया है, हाथी से संबंधित डेली प्रश्न पूछा गया है, पूछा जा रहा है हाथी से संबंधित। तो एक वीडियो मैंने बना बना के रखा है, शायद आपने सभी ने देखी भी होगी, नहीं देखी होगी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, जाकर देख लीजिएगा। आपको जितने भी जानवर हैं, जितने भी पशु हैं, जितने भी पक्षी हैं, उन सभी के बारे में चित्र के माध्यम से समझाया गया है, तो वहाँ पर आसानी से आप समझ सकते हैं। पियाजे से संबंधित डेली प्रश्न पूछा जा रहा है, कोहलबर्ग के द्वारा, वाइगोत्स्की के संबंधित, इन तीनों से सबसे ज़्यादा प्रश्न हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है, चाहे वो फर्स्ट शिफ्ट हो या फिर सेकंड शिफ्ट हो। तो पियाजे से जितने भी प्रश्न बन रहे हैं उनको याद कर लेना है। कोहलबर्ग से संबंधित आपको जितने भी प्रश्न दिखे वो सभी को याद कर लेना है। वाइगोत्स्की के ऐसे संबंधित आपको प्रश्न याद कर लेना है। तो इन तीनों के जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं उसकी भी एक वीडियो बनाकर रखी है, जिसके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हावर्ड गार्डनर के आज दो प्रश्न पूछे गए थे, इनसे संबंधित भी डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। वेन हिले, इनसे संबंधित भी रोज प्रश्न पूछे जा रहे हैं गणित पेडागोजी में। विकास कैसा होता है, इस प्रकार का प्रश्न भी आज सीडीपी में पूछा गया था। एनसीएफ 2005 ये भी हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। एनसीएफ 2005 से एनसीएफ 2005, आरटी एक्ट 2009, इन दोनों की अलग अलग वीडियो आपको मिल जाएगी हमारे चैनल पर। उन दोनों में जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं सभी निकाल कर आपको बताए गए हैं, तो उनको भी देख लीजिएगा। प्रगतिशील शिक्षा से भी आज प्रश्न पूछा गया था, इससे संबंधित प्रश्न भी डेली शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं। जैसे कि पर्यावरण अध्ययन की हम बात करें तो थीम से संबंधित प्रश्न पूछा जा रहा है आपके फर्स्ट शिफ्ट में। गोरिया से संबंधित आज दो प्रश्न पूछे गए थे। बात करें हम सीडीपी की, तो सीडीपी में आपकी समावेशी कक्षा में एक बच्चा दृष्टिबाधित है तो आप उसे कैसे पढ़ाएंगे। चार विकल्प होते तो हम उसका आंसर जरूर बताते, लेकिन यहाँ पर चार विकल्प हमें नहीं पता है, इस वजह से हम यहाँ पर आंसर आपको नहीं बता पा रहे हैं। सब्जियों से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं आपसे। किस पक्षी की चोंच में छलनी लगी होती है। देखिए इस प्रकार का प्रश्न भी आज पूछा गया था, मैं श्योर नहीं हूँ कि ये पूछा गया था या फिर नहीं। तो आपका यदि आज पेपर था तो आप जरूर कमेंट्स के माध्यम से बताइएगा कि यह प्रश्न आज पूछा गया था या फिर नहीं। यहाँ पर देखिए मैथ्स की हम बात करें तो भाज्य, भाजक और भागफल से संबंधित आज प्रश्न पूछा गया था। एक कथन भी आज देखने को मिला आज के पेपर में सीडीपी में। और पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो से संबंधित भी प्रश्न दो से तीन आज देखने को मिले। तो आज ये अड़तीस से उनचालीस जो प्रश्न थे ये आज के जो पेपर है उसमें देखने को मिले। जो प्रश्न हमें मिलते हैं वही हम बताते हैं, इनको हम पचास भी कर सकते थे, यदि हमारे तरफ से जोड़ना होता है इसको हम साठ भी कर सकते थे, यानी ज़्यादा ज़्यादा प्रश्न हम यहाँ पर बता सकते थे। लेकिन जितने हमें प्रश्न बताए गए हैं उतने ही प्रश्न हम आपको बताएंगे, ज़्यादा प्रश्न हम नहीं बताएंगे। हमारी तरफ से किसी भी प्रकार से प्रश्न एक भी नहीं जोड़ा जाता है। जो प्रश्न बच्चों के द्वारा बताया जाता है वही यहाँ पर हम आपको बताते हैं, उनके उत्तर ढूंढ कर आपको देते हैं कि इसका यह आंसर होगा और इससे संबंधित ये प्रश्न बन सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे द्वारा किसी भी प्रकार से प्रश्न नहीं जोड़ा गया है, आप बार बार कमेंट्स नहीं करिएगा। यदि आपको लगता है कि यहाँ प्रश्न एग्जाम में नहीं पूछे गए थे तो आपसे एक विनती है, जो प्रश्न पूछे गए थे वो आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं कि सर यहाँ प्रश्न नहीं पूछा गया था, यह यहाँ प्रश्न पूछा गया था। इस प्रकार से आप हमें कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं। तो I hope आज, आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपको कुछ इसमें नया देखने को मिला होगा, ताकि आपकी जो एग्ज़ाम है आने वाली उसमें आप अच्छे से तैयारी कर सके। तो आगे भी हम पाँच बजे का जो एग्ज़ाम आपका होगा सेकंड शिफ्ट का, उसमें भी जो इंपॉर्टेंट सॉरी जो भी आज के प्रश्न पूछे जाएंगे उनका भी एक वीडियो बनाएंगे, तो उसका भी इंतजार करिएगा। यदि आप सेकंड पेपर के एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपने भरा है फॉर्म सेकंड पेपर का, तो, तो उसका भी वीडियो हम जल्द ही पाँच से छः बजे के बीच में अपलोड कर देंगे, तो उसको भी देख लीजिएगा। तो जल्द ही दोस्तों हम पाँच से छः बजे आपसे मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद।